अस्सलाम वालेकुम hi guys welcome back to my channel let's cook tasty with Maryam kitchen में आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Boneless Chicken Manchurian. और यहाँ पर मैंने सॉल्ट डाल दिया है बोनलेस चिकन में और जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, चाट मसाला डाला है और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं रेड चिल्ली पाउडर। और इसके बाद मैंने डाला है यहाँ पर क्यूमिन्स पाउडर और ये मैंने होममेड मसाला डाला है। इसमें मैं आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और ये मैंने डाला है लेमन जूस और इसमें विनेगर डाल दिया है मैंने। और इसके बाद यहाँ पर वाइट पार्ट डाला है मैंने एग का और दही डाल दिया है और यहाँ पर कॉर्नफ्लावर डाला है, ऑरेंज कलर डाल दिया है और इसको मैं मिक्स कर दूँगी और मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी वन आवर के लिए। और ये मैरिनेट हो गया है। और यहाँ पर साथ ही साथ ही मैंने टंगड़ी बना रही थी, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ वहाँ पर जाके ओपन करें लिंक और देखें। और यहाँ पर मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ चिकन को। और मैंने चिकन फ्राई करने रख दिया है। ये देखिए चिकन फ्राई हो गया है और मैं इसको निकाल लेती हूँ चिकन को। ये देखिए तैयार हो गया है। अगर आप चाहें तो इसको इस तरह से भी हम खा सकते हैं, बट मैं इसकी ग्रेवी बनाऊंगी। और ये देखिए यहाँ पर मैंने आपके साथ शेयर किया था टंगड़ी और मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। और इसकी रेसिपी बहुत ही मज़ेदार सी है, आप जाके देख सकते हैं। और ये मैं इसको निकाल लेती हूँ और मैं दूसरी वाली भी फ्राई कर लूँगी टंगड़ी को। और ये देखिए कलर भी बहुत मस्त सा आया है, इसमें बहुत अच्छा सा लग रहा है। और ये तैयार हो गई है, इसको भी निकाल लेती हूँ और मैं ग्रेवी तैयार कर लेती हूँ फिर। और यहाँ पर मैंने डाला है जिंजर, चाइनीज़ बना रहे हैं हम तो बहुत ही मज़ेदार सा इसमें फ्लेवर आएगा। और इसके बाद मैंने यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, अनियन डाला है और इसको मिक्स कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने कैबेज डाल दिया है। इसके बाद सभी सॉसेस डाल देती हूँ। यहाँ पर टमाटो केचप डाला है, ग्रीन चिल्ली सॉस डाल दिया है और विनेगर डाला है और सोया सॉस डाल दिया है और इसको मिक्स कर लूँगी मैं। बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमें सॉस का। और मैंने यहाँ पर डाला है रेड चिली पाउडर और सॉल्ट डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा मैंने वाटर भी ऐड किया है और मिक्स कर लूँगी सभी को मैं। और यहाँ पर मैं चिकन को ग्रेवी में डाल दूँगी और इसमें मैंने ग्रीन चिल्ली भी ऐड की है। और यहाँ पर मैंने डाला है कॉर्न स्लरी और इससे हमारी ग्रेवी थोड़ी ठीक हो जाएगी और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए आप, फ़ौरन से हमारी ग्रेवी ठीक होने लगी है।
और इसको मैंने पाँच मिनट के लिए कुक होने रखा है कॉर्नस्लरी डालने के बाद। और मैं इसको निकाल लूँगी। ये अच्छी तरह से कुक हो गया है चिकन। और ये देखिए कितना ही डिलीशियस सा लग रहा है, कितना yummy सा हमारा चिकन manchurian लग रहा है। इसको मैंने निकाल लिया है और फाइनल लुक हो गया है हमारे चिकन का। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। Thanks for watching. Next video में मिलती हूँ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।